पूरी दुनिया की नसरे विक्रम ब्लांडर की चंद्रमा पर लांडिंग देखने के लिए बेताब थी तभी रात एक बचकर 40 मिनट से एक बचकर 55 मिनट के बीच के 15 मिनट इसरो के लिए खौफ से भरे थे क्योंकि इसरो के ग्राउंड स्टेशन का विक्रम से संपर्क तूट गया था और सभी मायूस हो गये थे लेकिन इसरो ने अपनी उमीद नहीं छोड़ी और विक्रम को ढूंड भी निकाला लेकिन अब विक्रम से संपर्क कैसे साधा जाए इसके लिए इसरो कोई रास्ता नहीं तलाश पा रहा है लेकिन इसरो के इस समस्या का हल नासा ने ढूंड निकाला है अब विक्रम लैंडर का पता लगाने में अमेरिकी अंत्रेक्ष एजेंसी नासा मदद करेगा दरसल नासा का ओर्बिटर आने वाले मंगलवार को यानि की 17 सितंबर को चंद्रमा की सता के उपर से उडान भरेगा और उसी जगे से गुजरेगा जहां विक्रम लैंड हुआ है और संभव है कि नासा का ओर्बिटर लैंडिंग साइट की तस्वीरे भेजे स्पेस फ्लाइट लाउ ने नासा के ओर्बिटर के प्रोजेक्ट साइंटिस्ट नुवाप पेत्रो ने कहा कि नासा की नीती के मताबिक उसके ओर्बिटर का डेटा सारवजनिक तोर पर उपलब्ध होता है इससे होगा ये कि इसरो को विक्रम लैंडर से संपर्क साधने में आसानी होगी और विक्रम से संपर्क करने की उमीदे बढ़ जाएंगी हालांकि विक्रम लैंडर के पता लगने के तो इसरो दावे कर रहा है लेकिन ग्राउंड स्टेशन की तरफ से अभी तक विक्रम लैंडर की कोई भी तस्वीर जारी नहीं की गई है बता दे कि नासा के और्बिटर से इसरो को उमीद इसलिए है क्योंकि अभी कुछी दिन पहले उसने अपने हाई रिजॉलिशन कैमरे से अपोलो 11 के लैंडिंग साइट की तस्वीर भीजी थी जो की काफी स्पष्ट थी और 40 साल पहले चान पर मनुशी की लैंडिंग के फुट्प्रिंट्स तक को दर्शा रही है इसके अलावा भी हाली में क्रैश हुए इस्राइली स्पेस्क्राफ्ट की तस्वीरे भी नासा के और्बिटर ने जारी की थी अब उमीद नासा से ही है कि कब नासा का और्बिटर विक्रम लैंडर की लांडिंग वाली जगे के उपर से गुजरेगा और हमें विक्रम की असल हालत की जानकारी दे पाएगा लेकिन कहते हैं ना कि उमीद पर दुनिया कायम है तो शायद नासा ही इस्रो के मिशन चंडरयान टू में एक संकट मोचक की भूमिक आदा करें बतादे कि चंडरयान टू के ओर्बिटर से विक्रम की मौजूदा स्थिती के बारे में तो पता चल गया था कि वो चंडरुमा की सता पर तो सुरक्षित है लांडर के टुकडे टुकडे भी नहीं हुए है अब नासा कॉर्बिटर ही विक्रम की असल कंडिशन बता पाएगा और उसके बाद ही इस्रो इस बारे में कोई कदम उठा पाएगी अलांके इस्रो ने भी विक्रम से संपर्ख साधने के अपनी कोशिशों को नहीं छोड़ा है से बड़ा हुआ है जब शरुवाती रुकावटों के बावजूद हमने इत्यासिक सिद्धियां हांसल किया है खुद इस्रो भी कभी नहार मानने वाली संस्कृत कहां जीता जागता उधारण है अगर अपनी स्वरुवाती दिक्कमतों और चुनवतियों से हार जाते तो आज इस्रो दुनिया की अग्रणी स्पेस एजेंसी में से एक कास्थान नहीं ले पाठा साथियों परणाम अपनी जगह है लेकिन मुझे और पूरे देश को अपने वेज्ञानी को इंजीनियरों आप सभी के प्रयासों पर गर्वा है मैंने आप से रात में भी कहा था और अभी फिर कह रहा हूं मैं आपके साथ हूँ देश भी आपके साथ है साथियों हर मुश्किल हर संगर्ष हर कठिनाई हमें कुछ नया सिखा कर जाती है कुछ नए आविश्कार नई टेक्नलोजी के लिए प्रेरीत करती है और इसी से हमारी आगे के सफलता तैह होती है वैसे भी मैं मानता हूं ज्ञान का अगर सबसे बड़ा सिख्षक कोई है तो विज्ञान है विज्ञान में विफलता होती ही नहीं है केवल प्रयोग और प्रयास होते है हर प्रयोग हर प्रयास ज्ञान के नए बीजबो कर जाता है नई संभावनों की नीव रख करके जाता है और हमें अपने असीम सामर्थ का ऐसास दिलाता है प्रयोग है